Good morning, eighth, eighth standard. How are you all? Hope you all are fine at your home. So take your Bhasha Mani Hindi book on page number 123, lesson number 16 और लेसन का नाम है jwalamukhi ke andar। यह लेख मानव द्वारा प्रकृति के रहस्यों को जानने के लिए उठाए गए खतरों का वर्णन करता है। लावा उगलते jwalamukhi के अंदर जाकर वहाँ के बारे में प्रमाणिक जानकारी लाने का साहस करके श्री ए किर्चर द्वारा दुनिया के सामने jwalamukhi के रहस्यों को जानलेवा पहले व्यक्ति थे। जैसे वैज्ञानिक हर चीज़ की जांच खोज करते हैं, वैसे ही मानव कई तरह के रहस्य के बारे में जानकारी प्राप्त करके उन्हें समझना चाहता है। वैसे ही प्रसिद्ध वैज्ञानिक ए किर्चर एक सक्रिय jwalamukhi के गर्भ में क्या होता है जानना चाहता है। jwalamukhi से लावा कैसे फूटता है और उसके अंदर क्या घट रहा होता है, वह स्वयं किसी ऐसे jwalamukhi के अंदर जाकर वहाँ से प्रमाणिक जानकारी प्राप्त करना चाहता था। ए किर्चर ने रिपोर्टों को पढ़ा था कि कुछ वैज्ञानिक jwalamukhi की जानकारी प्राप्त करने में असफल रहे थे। किर्चर ने अपने सहायकों को बताया कि वह jwalamukhi के अंदर की जानकारी प्राप्त करना चाहता है। वह सब चौंक गए, पर किर्चर के दृढ़ निश्चय को देखकर उन्होंने एकजुट होकर कार्य करने का फैसला किया। यह तो पता ही है कि लावा के अंदर का तापमान बहुत अधिक होता है, तो उन्होंने jwalamukhi के अंदर जाने से पहले अपनी तैयारी की। जैसे कि एस्बेस्टस जो कि ऊंचे तापमान पर नहीं पिघलती, वैसे ही उन्होंने कई तरह के जो अपने जो सामान वगैरह तैयार किए, जैसे वस्त्र, जूते, दस्ताने, सिर का कवर सभी एस्बेस्टस का बनवाया और पत्थरों से सिर की रक्षा करने के लिए इस्पात का टोप भी बनवाया। एस्बेस्टस का एक हज़ार फुट लंबा रस्सा भी बनवाया। jwalamukhi के अंदर जाकर ए किर्चर ने गड्ढों में खोजता खौलता लावा, घना धुआँ और रंग बिरंगी गैस भरी हुई देखी, जो कि लावा का रूप धारण करती है। ऐसे ही किर्चर ने jwalamukhi से लावा का विस्फोट की जानकारी प्राप्त की। ए किर्चर पहले व्यक्ति है जो कि jwalamukhi के जानकारी प्राप्त करके सकुशल वापस लौटे थे। सो प्यारे बच्चों, हमें भी ऐसे ही जो अपनी जो किसी चीज़ की अगर खोज करनी है तो उससे पहले हमें क्या करना चाहिए, अपनी तैयारी करनी चाहिए और कभी भी कोई भी कठिन जो कार्य है उसको देखकर और सुनकर कभी घबराना नहीं चाहिए। उसको करने की कोशिश और हिम्मत विश्वास जो रखना चाहिए। सो प्यारे बच्चों, इस लेसन की आपने रीडिंग करनी है। रीडिंग करोगे तो आपको और भी अच्छे से इसकी जो जानकारी प्राप्त होगी। Thank you.